मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी बेहतर होंगे। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि मैंने बताया था कि कैट ने rrc group D modification link मामले में हस्तक्षेप किया है और मैंने ये भी बताया था कि कल की सुनवाई जो है वो बड़ा ही, बड़ी ही सकारात्मक रही है और 27 जुलाई को इसका फैसला सुनाया जाएगा। तो ये एक प्रमाण है जो हिंदुस्तान खबर में छपा है प्रयागराज में। कैट ने पूछा, पासपोर्ट से भी ज़्यादा कठिन प्रक्रिया क्यों? रेलवे की ग्रुप डी परीक्षा में आवेदन के दौरान साढ़े चार लाख छात्रों के फॉर्म निरस्त किए जाने के मामले की सुनवाई सोमवार को भी हुई। ठीक है, तब इसका मैं कॉलम पढ़ रहा हूँ जो कि इम्पोर्टेंट है। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण इलाहाबाद कैट में चल रहे इस मामले में याचिकाकर्ता छात्र के अधिवक्ता सिद्धार्थ मिश्र और रेलवे अधिवक्ता के बीच जोरदार बहस हुई। दोनों ने अपने अपने तर्क रखे। अधिवक्ता सिद्धार्थ मिश्र ने बताया कि कोर्ट ने इस मामले पर गंभीर रुख अख्तियार किया है। कहा है कि रेलवे रिक्रूटमेंट सेल आरआरसी की आवेदन की प्रक्रिया पासपोर्ट से भी कठिन थी। ऐसा क्यों हुआ कि साढ़े चार लाख छात्रों के आवेदन निरस्त करने पड़ गए? रेलवे के अधिवक्ता ने कुछ कागज पेश करने को मंगलवार तक का वक्त मांगा। अब सुनवाई सत्ताईस जुलाई को होगी, जो मैंने कहा था। अधिवक्ता ने बताया कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई हुई। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण में दो जजों की बेंच में हुई सुनवाई पर हजारों छात्रों की निगाह लगी रही। फॉर्म निरस्त होने के बाद रेलवे रिक्रूटमेंट सेल यानी आरआरसी के रुख से नाराज करीब साढ़े चार लाख छात्र इस लड़ाई को आगे बढ़ा रहे हैं। तो ये आपने देखा कि किस तरह से हिंदुस्तान कॉलम में कैट को लेकर ये चीज़ प्रकाशित हुई है और मैंने आपको बताया भी था कि 27 जुलाई को इसकी सुनवाई है। जज ने इसके प्रति कड़ा रुख अख्तियार किया है और रेलवे के प्रति नाराज़गी जाहिर की है और इससे स्पष्ट जाहिर होता है कि एक सकारात्मक खबर है, आपके मॉडिफिकेशन लिंक आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो अच्छे न्यूज़ और रियल एंड ऑथेंटिक न्यूज़ के लिए पंकज सर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank.